आली सावन पूश है यह आस्टेलिया में होते हैं अब बुलू कर जौब करते हैं यह लेकिन होफफुल है कि दो से तिन घंटे यह काम से निकाल लें ठीक है और इनको सुष यह परिशानी है कि क्या बारा महिने में ए आई ऑप्स कोड्स कर लेंगे क्या अलना आप इनको इनक अगर आपको मनी बैग गैरेंटी चाहिए सब क्यों चीज़ ना तो इसके लिए आपको अलरजा को सब करना होते हैं अगर आपको वो नहीं चाहिए और आप अनामरा आपसे कोर्स खतम कर रहें आप अठारा महिने में खतम कर सकते हैं इसके मनने नहीं किया आप एक साल की फ यह उबर चलाते हैं क्या करते हैं वेर इस यहां बैटे में यह यहीं है मेरे खाल सब्सक्राइब नहीं है आप यह शायद हो मुझा अगर यह वही अली उमेर है तो मैसेज करके आं बताएं कि हां मैं वही हूं तो मैं इनको पह ले सकता हूं पॉइंट इसके ना The point is अगर वो गाड़ी चला रहे हैं या वो ट्रक चला रहे हैं या जो भी ओड जॉब कर रहे हैं अगर उनके पास ऐसा मौक़ए है कि वो लेक्चर सुन सकते हैं तो बहुत सारे लेक्चर दो वहां सुन सकें जो सुनने वाले उसने वाला काम आकर सकते हैं practice करने वाला काम उनको घर में computer के सामने बैटकर practice करना ठीक है हला तबदील करनी के लिए उनको खुद फैसला करना पड़ेगा किया मैं क्या करूँ और उसके लिए इनसान को मेहनत करकर आगे बढ़कर काम करना पड़ेगा ठीक है और वो यह हैं कि इनसान को अपने आपको और्गिनाईस करके काम करना पड़ाईगा और जॉब्स कब तक करो और जॉब्स इनसान के एक्जिस्सिंस को खा जाती है मुश्किल है ठीक है क्योंकि उसमें वो अगला जो आपको पैसे देता है वो आपको रगड़ के फेक देता है ठीक है ना तो ये चीज़ याद रखो तो तुम्हारे लिए बहतर है कि तुम कोशिश करो कि तुम अच्छी से अच्छी नौकरी डूला जिसमें तुम्हे रिलाक करोंगा और अपने भी जानवरों को देखोऊंगा तुम जाके उस दिन रसुल्ल्ह श्ले लख गुश्स आज पढ़ा ही करो और नेक्स डे तुम मेरे सारे जाय। देखोगे और अपने करते हैं सूफी बन जाते हैं मज़दों में बैड़े आते हैं यह घलत है ठीक है ना सहाबाने नहीं किया अबुबगर रसूल ला सलम अबुबगर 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 अमर उस्मान अली इस दा जो उनका रुदबा है ठीक है so you can imagine so umar bin khattab was umar bin khattab right so you have to follow uh basically the principles the examples of the sahaba you have to organize yourself and you have to work hard and there are nothing nothing is for free in this world as long as you're alive if you want to change yourself you have to work hard and you have to work smart at the same time and the discipline can only come through quran and sunnah the adoption of the sunnah and the salah and the quran if you adopt these things you will have complete discipline in your life but you have to keep on doing this thing you can't leave it